Hello hi everyone, तो कैसे आप सभी लोग। तो कल तक की वीडियो में हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि राजस्थान में कहाँ से कितना निर्यात होता है, किस क्षेत्र से कितना निर्यात होता है, इसके बारे में हमने जानकारी ले ली थी। एक छोटा सा रिवीजन, क्विक रिवीजन करेंगे और उसके बाद आज क्या कुछ पढ़ेंगे वो आगे देखेंगे उसके रिवीजन के बाद, एक छोटे से रिवीजन के बाद। I hope आपको जो ये डाटा है वो अच्छे से याद हो चुके होंगे, ये वाले कि हमारा जीएसडीपी कितना है स्थिर मूल्य पर और प्रचलित मूल्य पर। आज मैं आपको ये नहीं बताऊंगा, ये आपको अब याद करने हैं। प्रत्येक क्षेत्र का क्षेत्रवार योगदान कितना है, प्रति व्यक्ति आय कितनी है, थोक मूल्य सूचकांक, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक, कुल ऊर्जा उत्पादन, बैंकों के पास कितनी जमा राशियां हैं। I hope आपने सारे आंकड़े याद कर लिए होंगे। उसके बाद एक सारणी ये दे रखी थी राजस्थान की रूपरेखा के बारे में, ये वाली सारणी जिसमें प्रमुख संकेतक भारत के साथ तुलना करके दे रखे थे, ये भी आपको याद हो चुके होंगे। उसके बाद हमने धीरे धीरे जो शब्द पीछे पड़े थे उस सारणी में उनके बारे में व्याख्या की हुई है, हल्की फुल्की हल्की फुल्की सी। इसमें कुछ आंकड़े मैंने आपको बताए थे इंपॉर्टेंट, वो पढ़ने ज़रूरी है। ये हमने पढ़ लिया था। उद्योग के बारे में हमने देख लिया था, कुछ योजनाएं हमने देखी थी बीच बीच में जो दे रखी थी, और निर्यात नीति के बारे में हमने पढ़ लिया था, यहाँ तक पढ़ लिया था निर्यात नीति में कि सबसे ज़्यादा अभियांत्रिकी जो हमारी इंजीनियरिंग है वो निर्यात किया जाता है, उसके बाद कपड़ा, उसके बाद धातु, धातु के बाद हस्तशिल्प, और हस्तशिल्प के बाद जो रसायन है उससे रिलेटेड जो भी मटेरियल वगैरह होते हैं वो, उसके बाद रत्न और आभूषण, फिर कृषि, फिर आयामी पत्थर, और उसके बाद जितनी भी चीज़ें बच गई वो पंद्रह परसेंट बाकी उसमें साठ परसेंट के आसपास पांच वस्तुओं का निर्यात किया जाता है। उसमें अभियांत्रिकी पहले नंबर पर सोलह पॉइंट बासठ परसेंट, कपड़ा बारह पॉइंट पिचासी परसेंट के साथ दूसरे नंबर पर, धातु ग्यारह पॉइंट चौवालीस परसेंट के साथ तीसरे नंबर पर, हस्तशिल्प दस पॉइंट अठासी परसेंट के साथ चौथे नंबर पर, और पांचवें नंबर पर रसायन नौ पॉइंट बहत्तर प्रतिशत जो है निर्यात राजस्थान से किया जाता है रसायनों का। यानी जो टोटल जितना भी निर्यात किया जाता है हर एक क्षेत्र में जितना भी निर्यात होता है उसमें नौ प्रतिशत का हिस्सा या मोटा मोटा दस प्रतिशत का हिस्सा किसका है, रसायन का, केमिकल्स का और उससे रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट है उनका। ठीक है, यहाँ तक बात हो चुकी है हमारी। अब इससे आगे हम देखेंगे आज श्रम और रोजगार, लेकिन उससे पहले आपको क्या काम करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है। वीडियो को लाइक करने के साथ और आपको क्या करना है, वीडियो को शेयर भी करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। और इसके साथ ही साथ एक महत्वपूर्ण सूचना है, वो है कि आप telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, जिस पर आपको डेली अपडेट मिलता रहेगा। telegram channel का लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
श्रम और रोजगार, ठीक है। आपको economic survey पढ़ना मस्ट कंपलसरी है, राजस्थान के हर एक एग्जाम में आपके काम आएगा। राजस्थान स्टेट लेवल में, राजस्थान स्टेट लेवल का कोई भी एग्ज़ाम हो, उसके हर एक एग्ज़ाम में जिसमें राजस्थान जीके में, राज्य जीके में आपका इकोनॉमिक सब्जेक्ट आता है, उस हर एक सब्जेक्ट में आपका economic survey plus budget, ये दोनों आपके काम आएंगे। तो ये दोनों पढ़ने बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए मैं आपके लिए क्लासेस लेकर आया हूँ। तो कल का रिवीजन, परसों का रिवीजन, पीछे जो क्लासेज हुए उनका आप लोग रिवीजन कर लेना अच्छे से, और जो आंकड़े हैं वो ज़रूर याद करना, आंकड़ों के बिना आपका कोई कुछ भी काम चलने वाला है नहीं। तो आज जो क्लास है वो करते हैं स्टार्ट, आज का लेक्चर। तो चलिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है श्रम और रोजगार, ठीक है। इसमें क्या कुछ पढ़ना होगा, क्या छोड़ना होगा, वो दोनों चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा साथ ही साथ में, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। रोजगार, बेरोजगारी और श्रम आंकड़े अर्थव्यवस्था की प्रगति के रोड मैप पर नज़र रखने हेतु महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसे ध्यान में रखते हुए असंगठित श्रमिकों का डेटाबेस तैयार करने के लिए 26 अगस्त 2021 को ई श्रम पोर्टल की शुरुआत की गई। आपको ये याद रखना है, क्या याद रखना है? असंगठित श्रमिकों का डेटाबेस तैयार करने के लिए 26 अगस्त 2021 को ई श्रम पोर्टल की शुरुआत की गई। ये ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ऊपर वाली भले ही मत रखना। ऊपर वाली ये जो है आपके जो आरएस वाला अभी हाल फिलहाल में आगे एग्जाम होगा, तो आरएस में ये लाइन इंपॉर्टेंट है। जैसे मेंस का पेपर होता है तो मेंस के पेपर में लिखने के लिए ये लाइनें बहुत ज़रूरी है, अच्छे नंबर मिलेंगे आपको इससे मेंस के लिए, ठीक है। तो मेंस के लिए याद रखना, प्री में इतनी काम नहीं आएगी, या फिर किसी भी जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे उसमें ये काम नहीं आएगी, उसमें आपके लिए ये ज़रूरी है। वो डायरेक्ट पूछेगा कि ई श्रम पोर्टल है वो किन किस प्रकार के श्रमिकों के लिए, तो उसमें आपको संगठित है असंगठित इस प्रकार के ऑप्शन देगा। उसमें आपसे पूछ लेगा कि इसकी शुरुआत कब हुई, 26 अगस्त 2021 की जगह वो 2022 कर देगा, 2020 कर देगा, 2019 कर देगा, 26 अगस्त की जगह कुछ और डेट दे देगा, जैसे 26 जुलाई दे दिया उसने। तो इस तरह के हेरफेर वो करेगा। तो आपको ये लाइन याद रखनी है कि असंगठित श्रमिकों डेटाबेस तैयार करने के लिए 26 अगस्त 2021 को ई श्रम पोर्टल की शुरुआत की गई। राजस्थान में नवंबर 2022 तक इस पोर्टल पर कुल इतने असंगठित श्रमिकों का पंजीकरण किया जा चुका है। राज्य सरकार द्वारा दिनांक 28 जून 2022 को अधिसूचना जारी कर 1 जुलाई 2021 से।
अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी दर को संशोधित कर क्रमशः इतना कर दिया गया। अब इसमें आपके लिए इम्पोर्टेंट लाइन कौन सी है कि जो न्यूनतम मजदूरी दर है, यानी कि एक व्यक्ति को इतनी जो मजदूरी है, इसको वेजेज है, उसकी जो कॉस्ट है, वो इतना वेतन कम से कम मिलना चाहिए। तो वो कितना किया है, जो अकुशल श्रमिक है, जिसको कुछ भी नहीं आता, जिसके पास किसी भी प्रकार का कौशल नहीं है, उसको दो सौ दो सौ उनसठ रुपये प्रतिदिन, ये प्रतिदिन का है, ठीक है, दो सौ उनसठ रुपये प्रतिदिन उसको मिलना चाहिए वेतन या फिर मजदूरी है उसकी जो भी है, वेजेस जो भी है वो। अर्धकुशल श्रमिकों यानी जिनके पास थोड़ा बहुत कौशल है, जो थोड़े बहुत किसी प्रकार के काम में कुशलता प्राप्त है, उनको दो सौ इकहत्तर रुपये। उसके बाद जो कुशल श्रमिक है, जिनको कौशलता प्राप्त है, अच्छे खासे उन किसी भी फील्ड में वो जानकार है, उनको प्रतिदिन दो सौ तिरासी रुपये, ठीक है। और उसके बाद जो उच्च कुशल श्रमिक है, यानी जो हाई लेवल के जो कौशल है, हाई लेवल का कौशल उन्होंने प्राप्त कर, कर चुका है जो व्यक्ति, जो लड़का या लड़की, उनको दो सौ तैंतीस रुपये प्रतिदिन, दो सौ तैंतीस रुपये प्रतिदिन का वेजेस या मजदूरी या भुगतान मिलना चाहिए। चार प्रकार के जो आपके श्रमिकों का विभाजन हो चुका है, अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल। अकुशल को दो सौ उनसठ रुपये, अर्धकुशल को दो सौ इकहत्तर रुपये, कुशल को दो सौ तिरासी रुपये और जो उच्च प्रकार के कुशल है, उच्च कुशल है, उनको दो तीन सौ तैंतीस रुपये प्रतिदिन का मजदूरी या प्रतिदिन की वेजेज मिलनी जरूरी है, ठीक है। ये दे रखा है economic survey के आंकड़े में। श्रम और रोजगार के तहत क्षेत्र के तहत राज्य की महिलाओं और युवाओं को ध्यान में रखते हुए आय के स्रोत और रोजगार के अवसरों का सृजन करने में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, मुख्यमंत्री युवा कौशल योजना, प्रसूति सहायता योजना जैसी उपयोगी योजनाओं को श्रृंखला शुरू कर राजस्थान सरकार ने हमेशा एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत किया है, ठीक है। कुछ योजनाओं के नाम दे रखे हैं। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत पात्र बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता पुरुषों के लिए चार हजार रुपये, महिला, ट्रांसजेंडर और विशेष योग्यजन व्यक्ति यानी कि जो दिव्यांग व्यक्ति है या फिर विकलांग व्यक्ति है और या फिर जो सीनियर सिटीजन हो गए, विशेष योग्यता प्राप्त व्यक्ति है, उनके लिए पैंतालीस सौ रुपये। तो क्या याद रखना है, जो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना है उसके तहत जो पुरुष है उसको चार हजार रुपये और महिला, ट्रांसजेंडर और जो विशेष योग्यजन व्यक्ति है उनको पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह जो है वो पैसा मिलेगा, भत्ता मिलेगा। कब तक मिलेगा? वो मिलेगा दो साल तक या फिर जब तक वो नियोजित नहीं हो जाते या स्वनियोजित, यानी जब तक वो खुद कमाने नहीं लगते या फिर दो साल, इन दोनों में से जो भी पहले होगा तब तक इनको प्रत्येक लड़के को चार हज़ार रुपये।
और प्रत्येक महिला या फिर ट्रांसजेंडर व्यक्ति या फिर जो विशेष योग्यजन व्यक्ति उनको पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे, ठीक है, दो साल तक मिलेंगे। इन दोनों को याद रखना कितने कितने रुपए मिलेंगे, चार हज़ार रुपये और पैंतालीस सौ रुपये किन किन को मिलेंगे और प्रति माह मिलेंगे, कब तक मिलेंगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए ये लाइन। राजस्थान सरकार ने खादी श्रमिकों को पर्याप्त पारिश्रमिक प्रदान करने और राज्य में खादी के उत्पादन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 13 जुलाई 2022 से खादी कामगार आर्थिक प्रोत्साहन योजना शुरू की है। मोस्ट इम्पोर्टेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट कौन सी है, किन के लिए? खादी श्रमिकों के लिए। उनको पारिश्रमिक, अच्छा पारिश्रमिक प्रदान करने के लिए, उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कब से शुरुआत की है? तेरह जुलाई 2022 से। खादी कामगार आर्थिक प्रोत्साहन योजना, योजना का नाम याद रखना, खादी कामगार आर्थिक प्रोत्साहन योजना। तेरह जुलाई 2022 से खादी श्रमिकों को अच्छा पारिश्रमिक या प्राप्त पारिश्रमिक और खाद्य उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है। दिसंबर 2022 तक एक हज़ार चौपन श्रमिकों को ग्यारह पॉइंट पचास लाख की राशि का भुगतान किया जा चुका है, ठीक है, ये आप याद रखना। अब है ऊर्जा। ऊर्जा के क्षेत्र में हमने क्या कुछ हासिल किया है वो देखेंगे। तो राजस्थान में ऊर्जा उत्पादन के प्रमुख स्रोत ताप विद्युत परियोजनाएं, जल विद्युत परियोजनाएं, सौर एवं पवन ऊर्जा परियोजनाएं, बायोमास परियोजनाएं, कैप्टिव विद्युत संयंत्र परियोजनाएं, अंतर्राज्यीय भागीदारी परियोजनाएं और राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजनाएं। यानी कि राजस्थान में ऊर्जा का स्रोत है वो अनेक प्रकार के हैं, किसी एक प्रकार का ऊर्जा स्रोत नहीं है। भिन्न भिन्न तरीके से राजस्थान में ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। राज्य में 30 नवंबर 2022 तक विद्युत की अधिष्ठापित क्षमता दो तीन चार आठ सात पॉइंट चार छः मेगावाट हो गई है। जो मैंने आपको बताया था उस सारणी में कितना बताया था, दो तीन चार का डबल आठ आठ से कम सात मेगावाट, मेगावाट दो तीन चार आठ सात मेगावाट जो है कुल ऊर्जा। कब तक है ये? तीस नवंबर 2022 तक का ये आंकड़ा है। राजस्थान के पास इतनी ऊर्जा की क्षमता है, ठीक है। अब है ये याद रखना, कुल शुद्ध ऊर्जा उपभोग में पंद्रह पॉइंट तिरपन प्रतिशत की वृद्धि हुई है, ठीक है, ये लाइन आप याद रखना। राज्य में शत प्रतिशत ग्रामीण विद्युतीकरण को प्राप्त करने के लिए राज्य सरकार ने नवंबर 2022 तक तिरालीस हज़ार नौ सौ पैंसठ गाँवों का विद्युतीकरण किया है। इसके साथ ही नवंबर 2022 तक एक पॉइंट चौदह लाख ढाणियों और सतानवे पॉइंट जीरो पाँच लाख ग्रामीण घरों का भी विद्युतीकरण किया है। ये अगर आपको याद रहे तो अच्छी बात है, ना रहे तो इतना कोई ज़रूरी नहीं है।
भारत सरकार ने नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के आकलन के अनुसार राजस्थान में सौर ऊर्जा के 142 गीगावाट बिजली उत्पादन की क्षमता है। यानी सौर ऊर्जा से, सूर्य से कितनी हम बिजली पैदा कर सकते हैं? 142 गीगावाट बिजली का उत्पादन करने की हमारे पास क्षमता है। ये किसका आकलन है, किसके आंकड़े हैं? यह नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार का एक मंत्रालय है, उसका आंकड़ा आंकड़ा है कि राजस्थान सौर ऊर्जा से इतनी बिजली की उत्पादन कर सकता है। शुष्क मरुस्थल के लिए जाने जाने वाला यह राज्य अब तेजी से हरित ऊर्जा के सबसे बड़े केंद्र के रूप में उभर रहा है। सोलर रूफ टॉप परियोजनाओं के अलावा राज्य में दिसंबर 2022 तक कुल तेरह हज़ार पाँच सौ इकतीस मेगावाट क्षमता के सौर ऊर्जा संयंत्रों को स्थापित कर दिया गया है। इसके अलावा राजस्थान सौर ऊर्जा नीति 2019 भी लाई गई है, ठीक है। इसके बारे में आप थोड़ा गूगल सर्च कर लेना योजना के बारे में विस्तार से जानने के लिए कि ये योजना क्या है। राजस्थान राजस्थान सौर ऊर्जा नीति 2019 कब आपको डेट डेट देखनी है, क्यों, यानी इसका उद्देश्य क्या है लाने का, इसकी उपलब्धियां, इसने अभी तक क्या कुछ हासिल किया है, ये तीन चीज़ें आप गूगल से सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, ये आपका होमवर्क है, होमवर्क को आपको तैयार करना है अपना। अब मैं बीच बीच में आपको होमवर्क भी देता रहूँगा, जिससे कि आप बिल्कुल ही वो स्पून फीडिंग वाली आपको आदत ना रहे और कुछ आप खुद से भी मेहनत करना शुरू कर दें। अब आगे है आधारभूत संरचना, जिसमें सड़क और परिवहन है, सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार। इसमें हमने क्या कुछ हासिल किया है वो देखेंगे। राज्य के समग्र विकास के लिए ठोस भौतिक बुनियादी ढांचे की आवश्यकता होती है। वास्तव में निर्बाध सड़कों के साथ परिवहन क्षेत्र में विकास रोजगार के अवसर सृजित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। ये भी नहीं जरूरी। राज्य में वर्ष उन्नीस सौ उनचास में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? तेरह हज़ार पाँच सौ तिरपन किलोमीटर थी। यानी राजस्थान राज्य में कुल क्षेत्रफल है उसमें तेरह हज़ार पाँच सौ तिरपन किलोमीटर में जो है हमारी सड़कें थी, लेकिन मार्च 2022 में बढ़कर कितनी हो गई है? दो लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ तेरह पॉइंट तेईस किलोमीटर हो चुकी है, ठीक है।
अब है एक I start, I start, I start Rajasthan राज्य में नवाचार को बढ़ावा देने और निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए लागू किया गया राजस्थान सरकार का एक प्रमुख कार्यक्रम है। I start platform 100% online सार्वजनिक या निजी स्टार्टअप की पहचान, स्टार्टअप प्रमोशन, स्टार्टअप फंडिंग आदि का प्लेटफॉर्म है, जो आज देश में राज्य द्वारा संचालित और प्रबंधित सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम में से एक है। I start किसके लिए लाया गया है? नवाचार को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान में I start प्रारंभ किया गया है, जिसमें 100% ऑनलाइन सार्वजनिक हो यानी पब्लिक हो या फिर प्राइवेट हो, जो स्टार्टअप है उनकी पहचान की गई है, स्टार्टअप का प्रमोशन किया जाएगा, स्टार्टअप फंडिंग दी जाएगी आदि, इन सब के लिए एक मिला जुला सा प्लेटफॉर्म बनाया गया I start. ठीक है, ये आप याद रखना I start क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। माननीय मुख्यमंत्री द्वारा राज्य के पूर्व स्नातक, स्नातक, स्नातकोत्तर विद्यार्थियों के लिए रोजगार के अवसरों को बढ़ाने की दृष्टि से 20 अगस्त 2022 को, डेट याद रखना, कब? 20 अगस्त 2022 को Rajiv Gandhi centre of advance technology RCAT का उद्घाटन किया गया। इसके अंतर्गत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और machine learning, big data, blockchain आदि के विभिन्न लक्षित तकनीक है। वर्ष 2022-23 के दौरान आरकैट का के तहत 320 उम्मीदवारों को लाभान्वित किया गया है। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन रहेगी। कौन सी? आरकैट क्या है, डायरेक्ट पूछा जाएगा। आरकैट की शुरुआत कब की गई? 20 अगस्त 2022 को। आरकैट, आरकैट की फुल फॉर्म क्या है? राजीव गांधी, आर का मतलब राजीव गांधी, सी का मतलब सेंटर ऑफ, ए का मतलब एडवांस, टी का मतलब technology, Rajiv Gandhi centre for centre of advance technology. ठीक है, इसका उद्घाटन किया गया। किन के लिए किया गया? पूर्व स्नातक यानी जो कि कॉलेज जाने से पहले के ट्वेल्थ तक के बच्चे हैं उनके लिए स्नातक यानी जो ग्रेजुएशन के बच्चे और स्नातकोत्तर यानी जो पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे हैं उनको रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए। ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में उनको रोजगार प्रदान करने के लिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, साथ ही साथ मशीन लर्निंग में, बिग डाटा में, ब्लॉकचेन में, इनके लिए। और 2022-23 के दौरान इसके तहत 320 उम्मीदवार है उनको लाभ मिल चुका है, यानी 320 उम्मीदवार इससे लाभान्वित हो चुके हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको आप याद जरूर करना। ये योजना इंपॉर्टेंट है, Rajiv Gandhi centre of advance technology 20 अगस्त 2022 से प्रारंभ की गई है।
अब है ग्रामीण शहरी विकास। ग्रामीण और शहरी विकास संबंधित प्रक्रियाएं विभिन्न आधारभूत और विकासात्मक कार्यक्रमों को लागू कर अर्थव्यवस्था के साथ साथ ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की जीवन शैली में सकारात्मक बदलाव लाने की प्रक्रिया है। शहरीकरण से तात्पर्य बेहतर जीवन एवं अधिक रोजगार के अवसरों की तलाश में आबादी का ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन है। ये देखो कितनी अच्छी परिभाषा दे रखी है शहरीकरण की, और कुछ कहीं से पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप लोग बोलते हो कि कहाँ से पढ़े क्या पढ़े, अब कहीं पर आपको शहरीकरण के बारे में कोई भी क्वेश्चन आ जाए, जैसे आपका एग्जाम्पल लेके चलो आर एस मेंस का एग्जाम है, वहाँ पे शहरीकरण से रिलेटेड कुछ भी आ जाए, कुछ भी कोई भी टॉपिक आ जाए, उसमें अगर आपको शहरीकरण की परिभाषा देनी हो तो कितनी सुंदर परिभाषा दे रखी है राजस्थान सरकार ने, कितनी सुंदर परिभाषा दी है शहरीकरण की कि शहरीकरण किसको बोला जाता है। इस तरह की लाइनें जो आपको कोट करके रखनी चाहिए, आपको याद रखनी चाहिए। कहीं से अलग जगह जहाँ पे आपका ध्यान जाए उस जगह पे आपको इस तरह की लाइनें लिखनी चाहिए। अच्छी है ये, बोलने के लिए बहुत अच्छी लाइनें होती है। किसी के साथ आप तर्क वितर्क कर रहे हो उसमें भी बहुत अच्छी बात है। जैसे आप दो चार बच्चे मिलकर पढ़ रहे हो तो आपको कुछ बताना है तो शहरीकरण की आप इतनी अच्छी परिभाषा दे सकते हो। फिर से पढ़ेंगे इसको एक बार। शहरीकरण से तात्पर्य बेहतर जीवन एवं अधिक रोजगार के अवसरों की तलाश में आबादी का ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन से है। कितनी सुंदर, कितनी सुंदर लाइन है, कितनी सुंदर लाइन दे रखी है शहरीकरण से तात्पर्य। जहाँ पे भी आपको शहरीकरण का टॉपिक मिले वहाँ पर आपको ये लाइन लगा देनी है बिना किसी झिझक के, आपको अच्छे खासे नंबर मिलेंगे इसमें। जितनी सुंदर ये लाइन है उतनी सुंदर आपको नंबर मिलेंगे, ये आप मान के चलिए। आपको बस ये लाइन याद रहनी चाहिए, डिटो बस ये लिख देना, इसमें ना कुछ बदलाव करना ना कोई और रट्टा मार लेना इस लाइन का। शहरीकरण की परिभाषा क्या है कि कोई अगर कोई भी व्यक्ति पूछे एक्स वाई जेड, जैसे आप गांव में घूम रहे हो, शहर में घूम रहे हो, किसी ने आपसे चलते फिरते पूछ लिया भाई बता शहरीकरण, तो ज़्यादा शहर शहर करता रहता है, शहरीकरण बोलते किसको है ये बता, ठीक है, तो इसको ये लाइन उसके मुंह पे मारना, ठीक है। राजस्थान और भारत दोनों की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या प्रतिशत हिस्सा उन्नीस सौ इकसठ, दो हज़ार एक, दो हज़ार ग्यारह और अनुसूचित जनसंख्या दो हज़ार अनुमानित जनसंख्या दो हज़ार इक्कीस से तेईस के अनुसार नीचे इस चित्र में दी गई है कि कितनी जनसंख्या। राजस्थान और भारत में शहरी जनसंख्या, ठीक है, जो ये रेड कलर में दे रखा है ये है भारत की, और जो इसमें ग्रीन कलर में दे रखी है ये है राजस्थान की। तो उन्नीस सौ इकसठ में सत्रह पॉइंट सतानवे प्रतिशत और सोलह पॉइंट अट्ठाईस राजस्थान की। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार चौबीस पॉइंट सतासी प्रतिशत जो राज जो टोटल राजस्थान में जनसंख्या है उसमें चौबीस पॉइंट सतासी प्रतिशत शहरी जनसंख्या, ये हमने पहले उस सारणी में देखा था। और भारत में कितनी है? भारत में इकतीस पॉइंट चौदह प्रतिशत है वो शहरी जनसंख्या, बाकी कितनी होगी, ग्रामीण जनसंख्या होगी। उन्नीस सौ इकसठ में कितनी थी, सोलह प्रतिशत तो राजस्थान की शहरी जनसंख्या थी और भारत की सत्रह पॉइंट सतानवे प्रतिशत। उन दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार एक तेईस पॉइंट उनचालीस प्रतिशत राजस्थान में शहरी जन जनसंख्या हो चुकी थी और भारत में कुल सताईस पॉइंट इक्यासी प्रतिशत शहरी जनसंख्या थी। 2011 में चौबीस पॉइंट सतासी प्रतिशत राजस्थान में और इकतीस पॉइंट चौदह प्रतिशत भारत में। ये 2011 वाला आंकड़ा है, ये तो आपको याद रखना ही रखना है, क्योंकि अभी जब तक नई जनगणना नहीं आएगी 2011 के आंकड़े चलेंगे, ठीक है। तो ये आंकड़ा ये आंकड़ा आपको भूलना नहीं है बिल्कुल भी। उसके बाद अनुमानित जो है वो है 2021 की, वो है 26 प्रतिशत जो राजस्थान की कुल जनसंख्या है उसमें 26 प्रतिशत, छब्बीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत शहरी जनसंख्या हो जाएगी। और भारत की कुल जितनी भी आबादी है 140 करोड़ की, उसकी लगभग चौंतीस पॉइंट तैंतालीस प्रतिशत जो जनसंख्या है वो कहाँ पे रहती है, वो शहरों में रहती है, ठीक है। 140 करोड़ की चौंतीस प्रतिशत आबादी शहरों में रहती है, बाकी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है या फिर ढानियों में इस तरह की रहती है। और 2031 तक ये जनसंख्या बढ़कर सत्ताईस पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत राजस्थान में हो जाएगी और सैंतीस पॉइंट पचपन प्रतिशत भारत में हो जाएगी। यानी कि 2031 तक भारत की जितनी भी आबादी होगी 2031 में, उसका लगभग सैंतीस पॉइंट पचपन प्रतिशत जो हिस्सा है वो शहर में रहेगा, बाकी गांव में रहेगा। और राजस्थान का सत्ताईस पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत शहर में रहेगा, बाकी गाँव में रहेगा। तो आपको आंकड़े 2011 वाले तो याद होने चाहिए कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की जितनी भी पॉपुलेशन है उसका चौबीस पॉइंट सतासी प्रतिशत जो हिस्सा है वो शहरी क्षेत्र में रहता है, वो शहरी लोग हैं। और जो टोटल भारत की जितनी भी जनसंख्या है उसका इकतीस पॉइंट चौदह प्रतिशत जो हिस्सा है वो शहरों में रहता है, वो शहरी जनसंख्या है, ठीक है। अब दे रखे हैं राजस्थान में जो सबसे ज़्यादा शहरीकृत जिले हैं वो कौन कौन से हैं, यानी राजस्थान के जो तैंतीस जिले हैं जो अब बढ़कर तो पचास हो चुके हैं, उनमें सबसे ज़्यादा जो शहरीकृत जो एरिया है, एक जिला हो गया उसका कितना प्रतिशत हिस्सा शहर के रूप में बसा हुआ है, तो वो कोटा का सबसे ज़्यादा हिस्सा शहर के रूप में बसा हुआ है। यानी ये कोटा कोई शहर है, मैं आपको समझाता हूँ। जैसे ये मान लीजिए कि ये कोटा शहर है, ये कोटा हो गया, कोटा, इसका जो साठ प्रतिशत हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है उसमें कौन रहता है, शहरी आबादी, शहरी आबादी है साठ प्रतिशत। बाकी का जो चालीस प्रतिशत हिस्सा बच गया ये वाला, इसमें कौन रहता है, ये है ग्रामीण आबादी, ठीक है, I hope समझ गए होंगे आप कि राज्य कोटा का जितना भी क्षेत्रफल है उसका साठ प्रतिशत हिस्सा शहरी क्षेत्र है, यानी शहरी लोग उसमें ज़्यादा रहते हैं, कोटा में शहर ज़्यादा बसे हुए हैं। कोटा का जितना भी एरिया है, जितना भी क्षेत्रफल है, उसका साठ प्रतिशत हिस्सा शहरी क्षेत्र है। उसके बाद जयपुर का स्थान है दूसरे नंबर पे। जयपुर का जो है बावन प्रतिशत हिस्सा है वो शहर के रूप में बसा हुआ है। तीसरा अजमेर, अजमेर का चालीस प्रतिशत हिस्सा है वो शहर के रूप में बसा हुआ है, बाकी साठ प्रतिशत ग्रामीण हिस्सा है। और जो न्यूनतम जो शहरी क्षेत्र है वो है डूंगरपुर सबसे लास्ट में है। इसका डूंगरपुर का जितना भी एरिया है उसका छः पॉइंट उनचालीस प्रतिशत हिस्सा ही शहर के रूप में बसा हुआ है, बाकी पूरा पूरा ग्रामीण या खाली भूमि है। ठीक है, और बाड़मेर का छः पॉइंट अठानवे प्रतिशत और बांसवाड़ा का सात पॉइंट दस प्रतिशत। Most important, most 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 important. ठीक है, ये आंकड़े तीनों याद होने चाहिए कि सबसे ज़्यादा शहरीकृत जिले कौन से हैं, कोटा, जयपुर, अजमेर। कोटा का साठ प्रतिशत, जयपुर का बावन प्रतिशत, अजमेर का चालीस प्रतिशत। सबसे न्यूनतम, सबसे कम जहाँ पे शहर है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बाड़मेर और बांसवाड़ा। डूंगरपुर में छः प्रतिशत, छः पॉइंट उनचालीस प्रतिशत, बाड़मेर में छः पॉइंट अठानवे प्रतिशत और बांसवाड़ा में सात पॉइंट दस प्रतिशत। ये छः जिले आपको याद रखने हैं। उसके बाद है ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। ये क्या है, ग्रामीण गरीबी, गरीबों के गरीबी उन्मूलन के लिए लागू किया गया है। तो ये योजना आपको याद रखनी है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन किसके लिए लाया गया है, जो ग्रामीण क्षेत्रों के जो गरीब है उनका उन्मूलन किया जाए। ठीक है, इसके तहत दो हज़ार बाईस तेईस में जो व्यय है वो कितना किया गया, चार सौ बारह पॉइंट चालीस करोड़ का बजट है वो रखा गया है, जिसमें से दो सौ नौ पॉइंट चौंतीस करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। ठीक है, उसके बाद है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा। ग्रामीण लोगों को रोजगार प्रदान करने के लिए काम का अधिकार की गारंटी देता है, काम के अधिकार की गारंटी देता है। दो हज़ार बाईस तेईस में इसमें छः हज़ार दो सौ पचास पॉइंट सतहत्तर करोड़ रुपए व्यय किए गए हैं। ये आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्ट किसी भी एक क्वेश्चन में कि मनरेगा के तहत, एक मैं क्वेश्चन बनाता हूँ यहाँ पे, वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में मनरेगा के तहत कुल कितना व्यय किया गया है। ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन बनेगा और आपको चार ऑप्शन दिए हुए मिलेंगे, ए, बी, सी और डी। ए में आपको दे दिया जाएगा छः हज़ार करोड़ रुपए, बी में आपको दे दिया जाएगा बासठ सौ पचास करोड़, सी में आपको दे दिया जाएगा पाँच हज़ार करोड़ और डी में आपको दे दिया जाएगा आठ हज़ार करोड़। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको इसमें टिक करना है बासठ सौ पचास करोड़ रुपए, ठीक है। ऐसे आपको बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे आपको तैयारी करनी है इसकी। तथा इक्यावन इक्यावन पॉइंट इकतालीस लाख परिवारों को रोजगार प्रदान करके दो हज़ार उन्यासी पॉइंट ग्यारह लाख मानव दिवस सृजित किए। साथ ही बजट 2022-23 में 25 दिनों की अतिरिक्त रोजगार की घोषणा की गई है। अब तक कितना है, 100 दिनों का रोजगार मिलता है मनरेगा के तहत। 100 दिनों के एक वर्ष वित्तीय वर्ष में 100 दिनों के रोजगार की गारंटी है, उसमें 25 दिनों को और बढ़ा दिया गया है, यानी कि 125 दिन कर दिए हैं। अब है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ग्रामीण लोगों को बुनियादी सुविधा के साथ पक्का घर उपलब्ध कराने और सभी के लिए आवास के लक्ष्य को पूरा करने पर केंद्रित है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण वो किसके लिए है? एक तो ग्रामीण लोगों को पक्का घर दिलाना और दूसरा जो सभी के लिए आवास जो योजना है उसके तहत सबको लाभ देना, ठीक है। दो प्रकार की योजनाएं, दो प्रकार के इसके लक्ष्य। योजना के तहत लाभार्थियों का चयन सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना 2011 यानी 2011 के जो आंकड़े हैं उनके आधार पर जो लाभार्थियों का चयन किया जाएगा, इनका आप ध्यान रखना। अगला है प्रशासन गांव के संग अभियान 2021, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है। प्रशासन गांव के संग अभियान ग्रामीण क्षेत्र के मुद्दों का मौके पर समाधान करने के लिए राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया एक अभियान है। तो यह अभियान किस लिए शुरू किया गया है कि मौके पर कोई भी समस्या आ जाए तो उसका समाधान किया जा सके। इस अभियान के अंतर्गत बकाया कार्यों को पूर्ण करने हेतु पंचायत समिति मुख्यालय में 15 मई 2022 से 30 जून 2022 तक अनुसरण शिविर आयोजन किया गया। नवंबर 2022 तक अभियान में पंचायती राज विभाग की प्रगति इस प्रकार है, यानी कि प्रशासन गांव के संग अभियान 2021 में शुरू किया गया है और 2030 जून 2022 तक इसमें शिविरों का आयोजन किया गया था। 15 मई 2022 से 30 जून 2022 तक अनेक प्रकार के शिविर लगाए गए थे। तो उसमें क्या कुछ बातें की गई थी वो हम देखेंगे, उन शिविरों में क्या कुछ कार्य हुआ था। तो सबसे पहले अभियान में कुल चौहत्तर हज़ार एक सौ साठ पट्टे जारी किए गए। नाम हस्तांतरण, उपमंडल पट्टों के पुनर्वैधीकरण, भूमि परिवर्तन के लिए कुल पच्चीस सौ छत्तीस कार्य निष्पादित किए गए, यानी नामों का हस्तांतरण करना, पुट्टे जो पट्टे होते हैं उनको में परिवर्तन करना किसी प्रकार का, ठीक है। पेयजल योजना से संबंधित इसमें कार्य किए गए, उनकी पेयजल योजना से संबंधित जो भी शिकायतें उनका निवारण किया गया। जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र बनाए गए और स्वच्छ भारत मिशन योजना के तहत तेईस हजार तीन सौ सतासी परिवारों में शौचालय निर्माण के लिए राशि प्रदान की गई। तो आप इसका याद रखना कि जो प्रशासन संघ, प्रशासन गांव के संग अभियान है उसके तहत कौन कौन से कार्य किए गए, तो ये चार पांच कार्य हैं, इनको आप याद रखना, ठीक है। ये तो हो गए जी ग्रामीण से संबंधित। अब शहरी विकास से संबंधित कौन से कार्य हैं, तो राजस्थान आवासन मंडल का ध्येय बड़े पैमाने पर समाज में मुख्य रूप से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को किफायती दर पर आवास उपलब्ध करवाने पर केंद्रित है। राजस्थान आवासन मंडल, ठीक है, इसको याद रखना। यह शहरी क्षेत्र के लिए, यह एग्जाम में पूछ सकता है ग्रामीण क्षेत्र के लिए राजस्थान आवासन मंडल ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित है, नहीं, आपका गलत हो जाएगा फिर। ये किससे संबंधित है? शहरी क्षेत्र से, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र से है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन और मनरेगा। तीसरा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रशासन गांव के संग अभियान, ठीक है, चार चार याद रखना। उसके बाद शहरी के लिए सबसे पहले राजस्थान आवास मंडल, उसके बाद प्रशासन शहरों के संग 2021, प्रशासन गांव के संग 2021 अभियान है वो गांव के लिए, और 2000 जो प्रशासन शहरों के संग अभियान है 2021 ये शहरों के लिए शुरुआत आम नागरिकों नगरीय निकायों से संबंधित समस्याओं के त्वरित समाधान के लिए की गई। जैसे गांव के समाधान के लिए प्रशासन गांवों के संग 2021 अभियान शुरू किया गया, उसी प्रकार शहरों के लिए भी प्रशासन शहरों के संग 2021 अभियान शुरू किया गया, जिसमें अनेक प्रकार के कार्य किए गए, जैसे कि पट्टों पट्टों का आवंटन किया गया, कच्ची बस्तियों का विनियमन किया गया, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग अल्प आय वर्ग के, के लिए पट्टों को समर्पण किया गया, पट्टों का पुनर्निर्माण किया गया, इस तरह के कार्य। अब है जयपुर विकास प्राधिकरण जेडीए किसके लिए उत्तरदायी है? वो जयपुर के जो क्षेत्र है, जयपुर क्षेत्र में विकास कार्यों को पूरा करने के लिए उत्तरदायी है, जैसे कि फ्लाईओवर का निर्माण करना, पुलों का निर्माण करना, पार्किंग स्थल को बनाना, पार्क को बनाना और सामुदायिक केंद्र जो हो गए, कोई भी सामुदायिक जो भूमि है उसका निर्माण करना, इस तरह के कार्यों के लिए जयपुर विकास प्राधिकरण के सारे कार्य हैं। जिस तरह से जयपुर विकास प्राधिकरण है उसी प्रकार जोधपुर विकास प्राधिकरण है। जोधपुर में इस प्रकार के कार्य करेगा, जैसे कि फ्लाईओवर बना दिए, पुल बना दिए, सड़कों का रख रखाव कर दिया, ये कोई भी प्रकार की सार्वजनिक भूमि का निर्माण कर दिया, पार्क बना दिए, पार्किंग क्षेत्र बना दिया, इस तरह का कार्य जोधपुर विकास प्राधिकरण करेगा, ठीक है, और एक जयपुर विकास प्राधिकरण। उसके बाद है इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। शहरी क्षेत्रों में निवास करने वाले परिवार प्रतिदिन प्रतिवर्ष सौ दिन का रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना लागू की गई है। गांव के लिए रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना मनरेगा है। उसी प्रकार शहरों में सौ दिन का रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना लागू की गई है, ठीक है, इसमें भी सौ दिन का रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। उसके बाद है पर्यटन। पर्यटन का क्या कुछ भागीदारी है अर्थव्यवस्था में वो देखें। राजस्थान देश का एक ऐसा राज्य है जहाँ ऐतिहासिक किलों, महलों, अद्वितीय हस्तशिल्प, समृद्ध संस्कृति, परंपराओं की वजह से पर्यटकों को आकर्षित करता है। यह पूरे देश में अपने बेहतरीन अतिथि सत्कार के लिए जाना जाता है। राजस्थान में पर्यटन में पर्याप्त रोजगार के अवसर एवं आय के स्रोत सृजित करने पर अपार क्षमता है, जो एक राज्य के समग्र विकास के लिए महत्वपूर्ण है। यानी पर्यटन के क्षेत्र में राजस्थान अग्रणी है, एक तरह से बोल सकते हैं। राजस्थान यूनेस्को में राजस्थान के कुछ स्थलों को जो है सूचीबद्ध किया गया है, वो कौन कौन से हैं? जैसे कि कुछ किलों को, चित्तौड़गढ़ का किला, कुंभलगढ़ का किला, रणथंभौर का किला, जैसलमेर का किला, आमेर का किला और गागरोन का किला। उसके अलावा संरक्षित क्षेत्र जैसे सिटी वॉल परकोटा जयपुर का, जयपुर शहर के बाहर जो परकोटा बनाया हुआ है वो भी यूनेस्को के अंतर्गत है। और जयपुर की जो जंतर मंतर है वो भी यूनेस्को में सूचीबद्ध है। तो ये जो चीज़ें हैं ये हम कहाँ पढ़ते हैं? ये जब हम राजस्थान की हिस्ट्री पढ़ेंगे, राजस्थान हिस्ट्री, उसमें हम डिटेल से इन चीज़ों को पढ़ते हैं। तो ये यहाँ पे याद करने के लिए कोई ज़रूरी चीज़ आपके लिए नहीं है कि यहाँ पे आप याद करो इनको, वहाँ पे पूरे डिटेल से राजस्थान हिस्ट्री में इसके बारे में पूरे डिटेल से पढ़ते हैं। यहाँ पे तो जो economic survey जो हमारा है इसमें तो हमारा मुख्य जो उद्देश्य है वो है जो आंकड़े हैं, नवीनतम आंकड़े हैं, उनको याद करना। उनसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इनसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, इनसे क्वेश्चन आएंगे तो इतिहास से संबंधित आएंगे और इतिहास के विषय को हम अलग से पढ़ते ही हैं, ठीक है। अब शिक्षा के बारे में, राज्य शिक्षा के बेहतर विकास और बेहतर आधारभूत संरचना उपलब्ध करवाकर लोगों की सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए ठोस प्रयास कर रही है। समग्र शिक्षा अभियान, सतत शिक्षा कार्यक्रम, नव भारत साक्षरता कार्यक्रम जैसे अनेक प्रकार के कार्य चलाए जा रहे हैं। निःशुल्क पाठ्य पुस्तक उपलब्ध करवाई जा रही है। एक से आठ तक के विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तक उपलब्ध करवा रही है। कहाँ पे? सभी सरकारी विद्यालयों में। ये लाइन आपको जरूर याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये पूछ लिया जाए किसी भी एग्जाम में कि सरकारी विद्यालयों के कक्षा एक से दस तक के विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तक उपलब्ध करवा रही है तो गलत हो जाएगा, क्योंकि एक से आठ तक है। और सभी सरकारी के साथ अगर निजी भी दे दिया जाए तो वो भी गलत हो जाए। और ये उपलब्ध कौन करवा रहा है पुस्तकें? राजस्थान राज्य सरकार पाठ्य पुस्तक मंडल जयपुर के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है। कक्षा एक से आठ तक के जितने भी सरकारी स्कूल है उन सरकारी स्कूल के सभी कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें या बुक्स उपलब्ध करवाई जा रही है, ठीक है। उसके बाद है छात्रवृत्ति।
प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति S C, S T, O B C, S B C और डी टी एन टी सीमांत क्षेत्र ओ बी सी के छात्रों को प्रदान की जा रही है। निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, यह अधिनियम 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया है। डेट पूछ सकता है कभी भी, कब लागू किया है? 1 अप्रैल 2010 से। इस अधिनियम के तहत निजी विद्यालयों में, कहाँ पर? निजी विद्यालयों में कमजोर वर्ग और वंचित वर्ग के बालक बालिका दोनों को 25% सीटें आरक्षित है। इसमें आपको सरकारी विद्यालय दे देगा तो आपका गलत हो जाएगा। याद रखना है 1 अप्रैल 2010 से लागू की गई है और सिर्फ निजी विद्यालयों के लिए है। उसमें जो प्राइवेट आपके स्कूल होते हैं उसमें 25% जो सीटें हैं वो छात्र या छात्र बालक या बालिका कोई भी हो जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है या वंचित वर्ग से है, किसी प्रकार से है, तो 25% सीटें उनके लिए निर्धारित है, उनको कोटा मिला हुआ है 25% का। ठीक है। राज्य सरकार द्वारा इन विद्यालयों में 2021-22 में प्रथम एवं द्वितीय किस्त के लिए 416 करोड़ रुपए की राशि प्रतिपूरित की गई है। यानी उनकी जो फीस है वो कौन देगा? वो सरकार देगी। राज्य में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए 316 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के कार्यरत है। इन स्कूलों में 40,460 बालिकाएं पढ़ रही है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय किसके लिए? सिर्फ बालिकाओं के लिए, जो गर्ल्स होती है उनके लिए है, जिसमें चालीस हज़ार चार सौ साठ साठ जो गर्ल्स है वो पढ़ रही है। ठीक है। अब है चिकित्सा, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण। राज्य सरकार के समाज के सभी वर्गों, विशेष रूप से गरीब और कमजोर वर्गों हितों में स्वास्थ्य देखभाल गुणवत्ता बेहतर के लिए भरपूर प्रयास कर रही है। राजस्थान जननी सुरक्षा योजना किसके लिए है, ये याद रखना आप, इंपॉर्टेंट है। शिशु मृत्यु दर और प्रसव के दौरान उच्च मातृ मृत्यु दर को कम करने के लिए राज्य में राजस्थान जननी सुरक्षा योजना शुरू की गई है। शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर ये मैंने आपको पहले बता दिया था, ये क्या कुछ है आप कमेंट करके ज़रूर बताना। ठीक है।
कुल प्रजनन दर कितनी है प्रति महिला बच्चे? भारत में दो है, राजस्थान में भी दो है, ठीक है। और शिशु मृत्यु दर प्रति हजार पर जीवित जन्म पैंतीस पॉइंट दो और तीस पॉइंट तीन प्रतिशत प्रतिशत मान लो तीस पॉइंट तीन है, एक हज़ार में तीस पॉइंट तीन बच्चों का जीवित जन्म होता है। शिशु मृत्यु दर है कितनी है? तीस। संस्थागत जन्म, संस्थागत जन्म स्वास्थ्य सुविधाओं में होने वाले जन्म का प्रतिशत। संस्थागत जन्म क्या होता है? जैसे किसी प्रकार के हॉस्पिटल में जो प्रसव होता है, बच्चे का जन्म होता है, वो होता है संस्थागत जन्म। किसी कोई हॉस्पिटल किसी प्रकार का हो, छोटे स्तर का प्राथमिक जो स्वास्थ्य केंद्र हो उससे लेकर कोई किसी प्रकार का हाई लेवल का जो हॉस्पिटल है, मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल, प्राइवेट हो या फिर सरकारी हो, अर्ध सरकारी हो, जो जितने भी प्रकार के हॉस्पिटल होते हैं या फिर कोई भी किसी प्रकार की संस्था के रूप में संचालित हो, सभी हॉस्पिटल को इसमें गिना जाता है, उसको बोलते हैं। वहाँ पर जितने भी बच्चों का जन्म होता है संस्थागत जन्म कहलाता है। तो राजस्थान में संस्थागत जन्म कितनों का प्रतिशत है? चौरानवे प्रतिशत या चौरासी पॉइंट प्रतिशत अभी तक संस्थागत जन्म होता है बच्चों का। इसके अलावा जो बच्चे जन्म होते हैं वो उसी पुराने ढल्ले पे, जैसे पहले क्या होता है कि दाई माँ प्रसव करवाती थी, उसी प्रकार से घर पर या घरेलू रूप से या देसी तरीके से बच्चों का जन्म होता है। और भारत में यह अठहत्तर पॉइंट नौ प्रतिशत है, ठीक है। अब है सतत विकास लक्ष्य एसडीजी, जिन्हें वैश्विक लक्ष्यों के रूप में जाना जाता है, को संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देशों द्वारा गरीबी को समाप्त करने, ग्रह की रक्षा करने और वर्ष 2030 तक सभी लोगों की समृद्धि और शांति सुनिश्चित करने के लिए एक सार्वभौमिक आह्वान के रूप में अपनाया गया है। इस सत्रह लक्ष्यों एवं एक सौ उनहत्तर टारगेट को वर्ष 2023 तक अर्जित किया जाना है। यानी कि यूएन के जितने भी सदस्य हैं उन्होंने 2030 तक कुल सत्रह लक्ष्य अपनाए हैं कि 2030 तक अब हमें इन लक्ष्यों को, इन टारगेट को अचीव करना है। वो लक्ष्य क्या कहलाते हैं? सतत विकास लक्ष्य, एसडीजी कहलाते हैं, एसडीजी 2030। एजेंडा क्या है इसका? हमारी दुनिया को बदलना, सतत विकास के लिए एजेंडा 2030। नीति आयोग द्वारा जारी एसडीजी इंडिया इंडेक्स एवं व डैशबोर्ड के तृतीय संस्करण में भारत के समग्र स्कोर में सुधार हुआ है। वर्ष 2019-20 में 60 से बढ़कर 2020-21 में छियासठ हो गए हैं, ठीक है। तो एसडीजी लक्ष्य यूएन के जो सभी सदस्य है उनके द्वारा अपनाया गया एक लक्ष्य है जिसमें कुल सत्रह टारगेट है। आप इनको सत्रह टारगेट को याद रखना।
अब है मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक सुधार सलाहकार परिषद C M R E T A C. राज्य के आर्थिक वित्तीय परिदृश्य में सुधार के लिए थिंक टैंक के रूप में कार्य करने के लिए मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक सुधार सलाहकार परिषद का गठन किया गया है। जैसे कि भारत में एक थिंक टैंक है जिसका नाम है नीति आयोग। जिस प्रकार का थिंक टैंक भारत सरकार के के लिए नीति आयोग है, थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल वैसा ही राजस्थान में यह थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक सुधार सलाहकार परिषद। ये एक थिंक टैंक है राजस्थान सरकार का, जैसे भारत सरकार का नीति आयोग है वो। इसके कार्य क्या कुछ है? राज्य की आर्थिक वृद्धि एवं विकास में आ रही चुनौतियों की पहचान करना, राज्य के विशिष्ट आर्थिक एवं वित्तीय नीतिगत विश्व गहन विश्लेषण हेतु अध्ययन करना, राज्य की जा रही नवीन पहल को चिन्हित करना, राज्य की विकास योजनाओं के माध्यम की अवधि को चुनौतियों को पता लगाना, परिषद की सिफारिशों को लागू करना और राज्य के आर्थिक विकास और वृद्धि को प्रभाव डालने वाले विषय है उनके ऊपर जो भी वक्ता है उनको व्याख्यान को आयोजित करना, उनके ऊपर चर्चाएं करना। परिषद द्वारा राज्य के सामाजिक आर्थिक विकास से जुड़े निम्नलिखित विषयों के अध्ययन पत्र तैयार किए जा रहे हैं जो इन क्षेत्रों में भावी नीति सुधार के लिए उपयोगी है। तो कौन कौन से है? शहरी औपचारिक अनौपचारिक क्षेत्र का प्रबंधन, सतत कृषि, ग्रामीण क्षेत्रों के एकीकृत कृषि और बुनियादी ढांचे का विकास, अर्थव्यवस्था में अमूर्त सांस्कृतिक संपत्ति के योगदान की मात्रा का निर्धारण, शिक्षा और नए प्रतिमान, चिकित्सा सेवा व्यवसाय, बुनियादी ढांचे में सार्वजनिक निजी भागीदारी, पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, राज्य का राजकोषीय प्रबंधन, बेहतर नीति निर्माण करना, एनर्जी ट्रांजिशन रोड मैप बनाना, ग्रामीण क्षेत्रों का शहरीकरण करना, ई कॉमर्स के युग को नया रूप देना, लचीली अर्थव्यवस्थाओं के सार्वजनिक व्यय के गुणवत्ता में सुधार करना, जलवायु चुनौतियों का सामना करना। तो ये है जो हमारा जो थिंक टैंक है, राजस्थान का थिंक टैंक है, उसके कार्य है थिंक टैंक। अभी मैंने आपको थिंक टैंक का नाम बताया, आप कमेंट करके इस नाम को ज़रूर बताएं कि क्या नाम बताया था। ये सेम उसी प्रकार का थिंक टैंक है जैसे कि भारतीय स्तर पर, भारत के स्तर पर नीति आयोग है, डिट्टो वैसा ही उसके कुछ कार्य हैं। सलाहकारी एक संगठन है, इसका नाम अभी अभी मैंने एक मिनट पहले ही आपको बताया, आप कमेंट करके ज़रूर बताना इसका नाम क्या था। अब आगे है फ्लैगशिप योजनाएं। फ्लैगशिप योजनाएं हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, कौन कौन सी फ्लैगशिप योजनाएं हैं जो राजस्थान में मुख्य रूप से तैंतीस योजनाएं और कार्यक्रम है, उनको फ्लैगशिप कार्यक्रम घोषित किया, उन फ्लैगशिप कार्यक्रम को हम कल की क्लास में देखेंगे। तो आज की क्लास में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you आप सभी लोगों का। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।
ये आपका ही काम है, ये मेरा काम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक बने रहने के लिए बड़ी बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करें, और वीडियो पे आप बिल्कुल भी व्यू नहीं देते तो व्यू भी दिया करें, ठीक है। बाय।